नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का साधना IAS के इस ऑनलाइन कक्षा कार्यक्रम में। दोस्तों, जो हमारे भाई बंधु बीपीएससी की मुख्य परीक्षा दे रहे हैं, उनकी एक समस्या रही है या उनको ऐसा लगता है कि बीपीएससी का जो सिलेबस है वो IAS से पूरी तरह भिन्न है, लिखने का स्टाइल भी अलग है। तो मैं आपको यह यकीन दिलाना चाहता हूँ कि आप IAS के सिलेबस को खूब ढंग से तैयार करें तो बीपीएससी के जो अलग-थलग कुछ सात आठ टॉपिक हैं उनकी तैयारी अपने आप हो जाएगी। और दूसरी बात कि IAS के सिलेबस को बिना ढंग से पढ़े आप बीपीएससी के प्रश्नों को नहीं कर सकते, क्योंकि अब तुलनात्मक प्रश्न आते हैं और तुलनात्मक प्रश्नों को करने के लिए आपको एक ही रचनाकार की कई रचनाओं का तुलनात्मक अध्ययन करना पड़ेगा। इतना ही नहीं, ज़रूरत पड़ने पर उस धारा या अन्य धारा के रचनाकारों के साथ भी आपको तुलनात्मक अध्ययन की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, इस बात को समझने के लिए आज हम लोग एक टॉपिक समझने की कोशिश करते हैं। हिंदी साहित्य बीपीएससी में एक रचना है सरोज स्मृति, सूर्यकांत त्रिपाठी NIRALA की रचना है। 1935 में यह रचना लिखी गई और अनामिका के दूसरे भाग में 1938 में प्रकाशित हुई। यह माना गया कि सरोज स्मृति एक शोक गीत है। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने लिखा कि यह शोक गीत न केवल हिंदी साहित्य में बल्कि पश्चिमी जगत के शोक गीतों में भी प्रतिमान है। जाहिर सी बात है कि शोक गीत की परंपरा भारतीय नहीं रही है। हिंदी में शोक गीत लिखे भी नहीं जाते थे। यदि आप ऐसे भी देखें तो संस्कृत साहित्य या हिंदी साहित्य में रचनाएं सुखांत रही हैं।
दूसरी बात कि जब अपने यहाँ संस्कृत या हिंदी में हम लोग वियोग श्रृंगार या विरह वर्णन की भी चर्चा करते हैं तो वियोग की जो दस अंतर्दशाएं हैं, उन दसों अंतर्दशाओं में एक मरण है। इस मरण की चर्चा हिंदी या संस्कृत साहित्य में नहीं होती। यानी एक तो अपने यहाँ रचनाएं सुखांत लिखी जाती हैं विद हैप्पी एंडिंग, क्योंकि जो दुखांत है या जो ट्रेजिडी है वो पश्चिमी साहित्य का अंग है। अरस्तु, शेक्सपियर वगैरह इस पर अधिक काम कर रहे थे। दोस्तों, दूसरी बात कि ये जो शोक गीत है इसे मरसिया या एलिगी कहते हैं, और यह या तो पश्चिमी साहित्य से आया या फिर अरबी साहित्य से आया, फारसी साहित्य से आया, जहां मरसिया है, स्यापा है, छाती पीट पीट करके विलाप करने की परंपरा। हिंदी में देखा जाए तो निराला से पहले कहीं एक दो पंक्तियां मरसिया, एलेगी या स्यापा पर देखी गईं। जैसे अमीर खुसरो लिखते हैं अपने गुरु निज़ामुद्दीन की मृत्यु पर कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, खुसरो चल घर आपने रैन भई चहुदेश। ऐसे ही भारतेंदु की भी रचनाओं में कहीं एकाध पंक्ति हम और आप देख सकते हैं। जैसे भारतेंदु लिखते हैं, उर्दू मर गई हाय हाय, कहाँ सिधारी हाय हाय। या भारत दुर्दशा में ही एक पंक्ति है कि रोवहूँ सब मिलके आवहूँ भारत भाई, हा हा छाती पीट कर, हा हा भारत दुर्दशा देखी न जाई। किंतु पूरी तरह से रचना शोक गीत हो ऐसा पहले कोई ना तो काव्य लिखा गया ना कोई ऐसी रचना लिखी गई। निराला ने 1935 में सरोज स्मृति लिखकर इस शोक गीत की परंपरा को हिंदी से जोड़ा और साथ ही यह रचना विश्व साहित्य के लिए भी, या यह कहा जाए कि अब तक जितनी भी रचनाएं शोक गीत परक रही थीं, मर्सिया या एलगी से जुड़ी हुई थीं, उनमें अपने आप में प्रतिमान है। इसलिए डॉक्टर रामविलास शर्मा ने लिख दिया कि यह रचना न केवल हिंदी साहित्य बल्कि विश्व साहित्य के शोक गीतों में भी प्रतिमान है। दोस्तों, सरोज निराला की इकलौती पुत्री है।
एक ऐसे समाज में जहाँ पिता पुत्र की आकांक्षा रखता हो, पितृसत्तात्मक समाज हो, वहाँ पुत्री वियोग में एक पिता तड़प रहा हो, यह अपने आप में एक प्रतिमान है। NIRALA की रचनाओं में नारी मुक्ति आप सभी स्तरों पर देख सकती हैं। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने लिखा कि अपनी मरी हुई पुत्री का सौंदर्य चित्रण करके NIRALA ने अपने जीवट होने और अपने महाप्राण होने का प्रमाण दिया। लोग तो अपनी बहू बेटियों की बात नहीं करते, चाहे वो जीवित ही क्यों न हो, लेकिन इस महाप्राण NIRALA ने, इस जीवट NIRALA ने मरी हुई पुत्री के सौंदर्य को उद्घाटित किया, उसके जीवन की स्मृतियों को उद्घाटित किया, जो पुत्री 18 साल की उम्र को पार करके 19वें पर आते ही महाआलोक वर्ण कर जाती है। NIRALA लिखते हैं कि यह मेरी पुत्री की मौत नहीं है, यह तो महाआलोक वर्ण है। इसलिए लिखा उन्होंने, उन्नीस पर था जो प्रथम चरण, जीवन के सुचितर सपर्याय कर पार जीवन के अष्टादशाध्याय। जिस प्रकार गीता में 18 अध्याय हैं, उसी प्रकार NIRALA को लगता है कि उनकी पुत्री भी गीता की तरह है, जो जीवन के 18 अध्यायों को पार करके अभी 19 पर आई ही थी कि महाआलोक वर्ण यानी मृत्यु को वर्ण कर लेती है। दोस्तों, यह रचना ऐसे तो एक शोक गीत है और शोक गीत पर दो प्रकार के प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न जो बनता है कि शोक गीत के तत्वों के आधार पर SAROJ स्मृति की चर्चा करें। एक दूसरा प्रश्न जो पूछे जाने की संभावना है कि छायावादी विशेषताओं के आधार पर SAROJ स्मृति। लेकिन अभी हम आप लोगों से यह कह रहे थे कि जब तक किसी रचना की या किसी रचनाकार की समग्र जीवन दृष्टि को आप नहीं जानेंगे, नहीं देखेंगे, तब तक किसी भी रचना को ढंग से या उसके प्रश्नोत्तर को समुचित तरीके से नहीं कर पाएँगे। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने एक स्टेटमेंट जारी किया। अब देखिए, यहीं से एक प्रश्न बनता है। वो क्या स्टेटमेंट है और वो कैसे तीसरा प्रश्न बनेगा। डॉक्टर रामविलास शर्मा लिखते हैं कि राम की शक्ति पूजा के जो राम है वही सरोज स्मृति के निराला है। यानी इस स्टेटमेंट से एक प्रश्न और उम्दा उभर के आया। डॉक्टर रामविलास शर्मा मार्क्सवादी थे, लेकिन उनकी आलोचना दृष्टि में निराला सबसे महत्वपूर्ण कवि के रूप में स्थापित हैं। तो डॉक्टर रामविलास शर्मा ने लिखा कि राम की शक्ति पूजा में जो राम है वही कहीं ना कहीं सरोज स्मृति के निराला है। इसीलिए राम की शक्ति पूजा में जो मनोदशा राम की है वही मनोदशा निराला की है सरोज स्मृति में। राम की शक्ति पूजा 1936 की रचना है तो सरोज स्मृति 1935 की रचना है। देखा जाए तो बिल्कुल एक ही काल में दोनों रचनाएं निराला की उभर करके आईं। राम की शक्ति पूजा के राम व्यवस्था से त्रस्त हैं और इसीलिए लिख पड़ते हैं कि रावण अधर्मरत होकर भी अपना मैं हुआ अपर शक्ति का खेल यह समर शंकर शंकर। देखते हैं राम की शक्ति पूजा के राम कि रावण जैसे अत्याचारियों के पक्ष में महाशक्ति दुर्गा खड़ी हैं और मैं जो धर्म धन प्राण राम हूं, मैंने हमेशा लोक मंगल के लिए कार्य किया है, भला शक्ति मेरे ही विपक्ष में खड़ी है। और इसीलिए राम बिफर पड़ते हैं, कहते हैं मित्रवर विजय होगी ना समर, क्यों यह रण नहीं रहा नर बानर का राक्षस के साथ। राम को लगता है कि यदि बानर भालुओं की मेरी सामूहिक सेना रावण जैसे राक्षस के साथ लड़ रही होती तो मैं निश्चित तौर पर रावण को चुटकियों में मसल के रख देता, परंतु पीड़ा कुछ और है। पीड़ा यह है अन्याय जिधर है शक्ति उधर, कहते छल छल हो गए नयन। राम रो पड़ते हैं, यानी राम की शक्ति पूजा के राम व्यवस्था से आहत हैं और सरोज स्मृति के निराला पिता निराला, जिनके लिए सरोज एक रचना भी है और पुत्री भी है, लिखते हैं कि पार्श्व में कुशल हस्त गद्य और पद्य में समाभ्यस्त। अरे मैं तो गद्य और पद्य दोनों में ही कुशल हूँ। निराला नाटक उपन्यास भी लिखते हैं और कविताओं में भी अपनी महाप्राणता दर्शाती हैं। लिखते हैं, व्यर्थ भी कवि जीवन में व्यस्त, लिखता रहा अबाध गति मुक्त छंद। सरोज स्मृति, किंतु संपादक गण निरानंद। उस समय के संपादक निरानंद, उन्हें आनंद नहीं आता था राष्ट्रीय हित की रचनाओं से। वो तो श्रृंगार में डूबे हुए थे, उन्हें श्रृंगार की छिछली रचनाएँ पसंद आती थीं। इसीलिए जिस प्रकार राम की शक्ति पूजा के राम आहत हैं व्यवस्था से, उसी प्रकार सरोज स्मृति के पिता निराला भी व्यवस्था से आहत हैं। इसीलिए उन्होंने व्यंग किया हिंदी का यह स्नेहोपहार। क्या यही हिंदी की सेवा का उपहार मिला है मुझे जीवन में कि पुत्री का इलाज एक ढेले तक नहीं करा सका और वह यक्षमा टीबी रोग से ग्रसित होकर के काल कवलित हो जाती है। किंतु दोस्तों, जिस प्रकार राम की शक्ति पूजा के राम लोक मंगल नहीं छोड़ते, कहते हैं राम मात समझा मैं इंगित महाशक्ति दुर्गा को, यह सिंह यह मेरा है प्रतीक, जनरंजन चरण कमल तल स्थित सिंह धन्य है स्थित सिंह। ये जो शेर है माता शक्ति के चरणों के तले है, जो चरण लोक कल्याण के लिए उठते हैं, मैं इसी सिंह भाव से करूंगा तुम्हारा अभिनंदन, मैं भी शक्ति को धारण करूंगा। इसीलिए राम की शक्ति पूजा के राम दृढ़ आराधन करते हैं, व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए शक्ति की साधना नहीं करते। उन्होंने शक्ति की मौलिक कल्पना की, परंपराओं में नवीनता का समावेश करके समाज कल्याण के लिए, लोक मंगल के लिए शक्ति की साधना की। अर्थात राम घोर निराशा में भी, घोर हताशा में भी लोक मंगल नहीं छोड़ते राम की शक्ति पूजा के राम। देखा जाए तो ये भी निराला के पात्र राम है। रामविलास शर्मा ने एक और डायलॉग दिया कि राम की शक्ति पूजा के राम, उनके लंबे काले घने बालों के पीछे चमकती उनकी दो आंखें वास्तव में निराला की आंखें थीं। जिस प्रकार राम घोर यातना, घोर पीड़ा, घोर दुर्दशा में भी लोक मंगल नहीं छोड़ते, उसी प्रकार सरोज स्मृति के निराला यानी इस रचना के निराला पिता निराला भी घोर दुर्दशा, घोर दुख, घोर पीड़ा के बीच भी लोकमंगल का भाव नहीं छोड़ते।
लिखते हैं निराला सरोज स्मृति में, दुखी ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। लेकिन इस यातना के बीच भी लिखते हैं, लख न सका वे दृग विपन्न, छीण का न कभी छीना अन्न। किसी गरीब का अन्न नहीं छीना। किसी गरीब की आँखों को, उन आँखों में जो बसी बेबसी है, जो लाचारगी है, उसे मैं देख नहीं सकता। जिस प्रकार राम की शक्ति पूजा के जो राम हैं, वह लोक मंगल नहीं छोड़ते, पत्नी अपहृत है, भाई को शक्ति लगती है, वनवास मिलता है, दर दर ठोकर खानी पड़ती है, लेकिन राम की शक्ति पूजा के राम लोक मंगल नहीं छोड़ते। उसी प्रकार सरोज स्मृति के निराला भी अपनी रचनाओं का माध्यम सिर्फ लोक मंगल ही मानते हैं, सिर्फ राष्ट्रहित ही मानते हैं। इसलिए दोनों रचनाओं में आप देखेंगे, राम की शक्ति पूजा में राम अपने को धिक्कार उठते हैं, कहते हैं धिक जीवन जो पाता आया सदा विरोध, धिक साधन जिसके लिए करता आया सदा ही शोध। और सरोज स्मृति में भी निराला अपने आप को धिक्कार उठते हैं। कैसे? कहते हैं धन्य पिता मैं निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका, मैं तो लाचार बाप था मेरी बेटी। वह बेटी जो गीता की तरह है, इसीलिए निराला उसकी उपमा देते हैं, कभी गीते से, कभी सूचिते से, कभी जीवित कविते से। लिखते हैं निराला, धन्य पिता मैं निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका। खूब प्यार से सुनिए, लिखते जाइए, सत्यनारायण कथा नहीं है। धन्य पिता मैं निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका, जाना तो अर्थागमो पाए। मैं जानता हूं हाउ टू अर्न, क्योंकि मेरे दोनों हस्त कुशल हैं। जैसे राम की शक्ति पूजा के राम अमोघ बाणों को साधने में, राम बाण को चलाने में अत्यंत सक्षम है, फिर भी उनके बाण लक्ष्य से भटक रहे हैं। उसी प्रकार निराला की रचनाएँ भी संपादकों को रास नहीं आती, संपादकों के टेबल से लौटा दी जाती हैं। निराला लिखते हैं, लौटती लौटी रचना लेकर उदास, ताकता रहा दिशा आकाश। ये निराला भी अपने आप को धिक्कार उठते हैं राम की शक्ति पूजा के राम की तरह कि धन्य पिता मैं निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित ना कर सका। जाना तो अर्थागमो पाए, पर रहा सदा संकुचित काय, लखकर अनर्थ आर्थिक पथ पर हारता रहा मैं स्वार्थ समर। मेरी रचनाओं से कहीं समाज का, कहीं राष्ट्र का अहित न हो जाए, इसीलिए बेशक मैं व्यक्तिगत स्वार्थ को हार गया, बेशक जीवन समर को हार गया, लेकिन यह नहीं चाहता कि मेरी रचनाएं राष्ट्रीय हित से चुक जाएं, लोक मंगल से चुक जाएं। दोनों धिक्कार उठते हैं, कहीं ना कहीं राम की शक्ति पूजा के राम भी और कहीं ना कहीं सरोज स्मृति के NIRALA भी। जिस प्रकार सरोज स्मृति में NIRALA अपनी पीड़ा की चर्चा करते हैं, एक साथ सतघात घोर्ण तुले आते थे मुझ पर तोरण, देखता रहा मैं खड़ा अपल, वह सरक्षेप वह रण कौशल। मानो ये NIRALA की पीड़ा राम की पीड़ा भी बन जाती है या राम की पीड़ा NIRALA की पीड़ा भी बन जाती है। व्यर्थ हो गया जीवन, मैं रण में गया हार। जैसे राम देखते हैं कि रावण पर उनके द्वारा साधे गए जितने भी बाण हैं वो लक्ष्य से भटक जाते हैं, इसलिए उन बाणों को देख करके विचलित हो जाते हैं राम। अपने प्रहारों को और तेज करते हैं, परंतु उनके प्रहार काम नहीं आते। जैसे जैसे तेज करते हैं और प्रहार लक्ष्य पर साधने की कोशिश करते हैं, किंतु ये बाण जो राम बाण हैं, जो अचूक हैं, जो अमोघ हैं, जिन्हें काटा नहीं जा सकता, जो बाण लक्ष्य से भटक नहीं सकते, वो भी लक्ष्य से भटक जाते हैं। और वही दशा NIRALA की है कि जिन रचनाओं से राष्ट्र का हित आवश्यक रूप से संभव है, वो रचनाएं भी संपादकों के द्वारा लौटा दी जाती हैं। इसीलिए संपादक गण उन्हें निरानंद नजर आते हैं, क्योंकि थे उन्हें रसिकता जो पसंद थी, उन्हें छिछली रचनाएं पसंद थी। दोस्तों, यह माना गया कि इस रचना सरोज स्मृति में छायावाद की लगभग सभी विशेषताएं उद्घाटित हैं। छायावाद की विशेषताओं पर यदि बात करें तो छायावाद में व्यक्तिवाद है, छायावाद में नारी चेतना है, छायावाद में प्रकृति चेतना है, छायावाद में राष्ट्रीय जागरण है, छायावाद में वेदनावाद है, पीड़ावाद है, छायावाद में कल्पनाशीलता है, छायावाद में मुक्त छंद है, छायावाद लाक्षणिक शैली पर आधारित है। निराला की इस कविता सरोज स्मृति में छायावाद की ये सभी विशेषताएं व्यक्तिवाद या मय शैली देखी जा सकती हैं। धन्य पिता मैं निरर्थक था, या दुखी ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। तो मय शैली है, व्यक्तिवाद है, साथ ही नारी चेतना भी है। रामविलास शर्मा ने लिखा कि निराला की रचनाएं नारी मुक्ति की रचनाएं हैं। आलोचकों ने माना कि निराला की रचनाएं न केवल तात्कालिक समस्याओं की बात करती हैं बल्कि शाश्वत समस्याओं की बात करती हैं। यदि गौर किया जाए तो निराला की इस रचना में सरोज स्मृति में नारी मुक्ति उस भाव तक पहुंचती है जिसे आप देख सकते हैं पितृ समाज में या पितृसत्तात्मक समाज में विरह वियोग में या पुत्री के वियोग में एक तड़प रहे पिता का भाव है, जहां पुत्र की कामना व्याप्त रही हो बलवती रूप में, वहां एक पुता पिता अपनी पुत्री के लिए तड़प रहा है, उसकी स्मृतियों में डूबा हुआ है, अपनी अक्षमता पर, अपनी असमर्थता पर कराह रहा है, वेदना से पीड़ित है। फिर भी उसके मन में यह भाव है कहीं ना कहीं कि उसके लिए पुत्री ही सब कुछ है। लिखते हैं निराला कि मुझ भाग्यहीन की तू संबल तू। निराला अपने को भाग्यहीन मानते हैं और पुत्री ही जीवन का एकमात्र आधार संबल है। दो वर्ष बाद जब तू हुई विकल, दुखी ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो नहीं कही। इसीलिए निराला अपने सभी कर्मों को मानो अर्पित कर देते हैं पुत्री पर, और यही पुत्री का उनके लिए तर्पण है। गत कर्मों का अर्पण कर करता हूं पुत्री तेरा तर्पण। अपने यहाँ हिंदू धर्म में मृत्यु के उपरांत हम तर्पण करते हैं ताकि जो आत्मा है वह परम आत्मा से, विश्वात्मा से लय हो जाए, परम ब्रह्म में लीन हो जाए। निराला को यह पुत्री महालोक वर्ण की तरह प्रतीत होती है, मानो पुत्री की मौत नहीं हुई है, इसने तो महाआलोक वर्ण किया है। और फिर कहीं ना कहीं अपने मन को संतोष भी देते हैं, कहते हैं कि शायद तुम मुझसे पहले इसलिए चली गई, विदा हो गई कि तुम्हें इस बात का डर था कि जब मैं बुढ़ापे में मरूंगा तब मैं निराधार शक्तिहीन, भला मुझे भव सागर कौन पार कराएगा, इसलिए मुझसे पहले तुम चली गई। तो अपने सभी गत कर्मों का अर्पण करता हूँ और यही समझ लेना तुम्हारा तर्पण है।
दोस्तों, किसी भी शोक गीत की अपनी कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे छायावाद की विशेषताएं रही हैं, उसी प्रकार शोक गीत की भी विशेषताएं होती हैं। शोक गीतों में यदि गौर करें तो सबसे पहले प्रिय की स्मृतियां होती हैं। जो गुजर गया हो उसकी स्मृतियों में रचनाकार डूबा होता है। तो प्रश्न भी बनेगा कि शोक गीत के तत्वों के आधार पर इस रचना की चर्चा करें या छायावादी विशेषताओं के आधार पर इस रचना की चर्चा करें। तो शोक गीत के जो तत्व हैं उनमें प्रिय की स्मृतियां, जो आह्लादित करने वाले क्षण हैं उनकी याद, साथ ही आत्मग्लानि या अभाव पर क्षोभ, इतना ही नहीं परंपरा और व्यवस्था पर प्रहार, और देखा जाए तो अपने जीवन के लिए कहीं ना कहीं सबक या सीख जैसे तत्वों को केंद्र में रख करके शोक गीत लिखे जाते हैं। निराला याद करते हैं पुत्री के स्मृतियों को कि किस प्रकार जब सवा साल की सरोज थी उसी समय उसकी माँ यानी निराला की पत्नी गुजर जाती है और नानी की गोद में ही वह पलती है सरोज। भाई की मार खाकर रोती है, विकल होती है और फिर नदी विहार करके आती है तट को, खुश हो जाती है। निराला की कुंडली में दूसरे विवाह का योग रहता है, किंतु मानो निराला अपने भाग्य को स्वयं बदल देना चाहते थे, इसीलिए भी निराला महाप्राण कहलाए, जीवट कहलाए। अपनी कुंडली दे देते हैं पुत्री सरोज के हाथों में और उस कुंडली के टुकड़े टुकड़े करके वह खेलने लगती है, मुस्कुरा उठती है। याद करते हैं कि किस प्रकार अपने बाल्य जीवन को पार करके वह यौवनागम की ओर कदम रखती है, तरुणाई की ओर प्रवेश करती है। बाल्य जीवन की केलियों का प्रांगण कर पार लावण्य कुंज सुघर।
यह माना गया कि जिस प्रकार छायावाद में प्रकृति चित्रण है, सरोज स्मृति में भी प्रकृति चेतना है। सरोज के सौंदर्य वर्णन में प्रकृति के कई रंग देखे जा सकते हैं। सरोज की बाल्यावस्था की चर्चा निराला प्रांगण से करते हैं और उसकी तरुणाई या यौवनागम की चर्चा कुंज से करते हैं। प्रांगण में व्यवस्था नहीं होती, किंतु जो कुंज है वह अनुशासित होता है। इसीलिए तरुणाई के आने पर, यौवनागम के आने पर जो सौंदर्य का बोझ है वह लज्जा का रूप ले लेती है। इसलिए निराला लिखते हैं, नत नयनों से आलोक उतर, कांपा अधरों पर थर थर थर। सौंदर्य का भाव है सरोज में जब वह बड़ी होती है, किंतु उस सौंदर्य में लज्जा है। इसीलिए वह लज्जा झुकी हुई आंखों के माध्यम से प्रस्तुत होती है और जो सौंदर्य का बोझ है वह ओठों पर लज्जा के रूप में, थरथराहट के रूप में उतर करके आता है। निराला प्रकृति के कई रंगों के माध्यम से पुत्री का सौंदर्य उद्घाटित करती हैं। इसीलिए लिखते भी हैं आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी कि मरी हुई पुत्री का भी सौंदर्य चित्रण कर सके ऐसा तो कोई महाप्राण निराला ही हो सकता था। निराला लिखते हैं, माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। जो पिता यह कहने का साहस रखता हो कि हे बेटी, मैंने तुम्हारी सुहाग सेज पुष्प सेज अपने हाथों से सजाई है और ज़रूरत पड़ने पर मुझे किसी की आवश्यकता नहीं है, माता पिता दोनों बनकर तुम्हें पालता हूँ। विवाह के समय जो माँ शिक्षा देती है आज मैं देता हूँ। ऐसा जीवट रचनाकार निराला पुत्री के स्मृतियों को, पुत्री के शोक को अपने जीवन के लिए एक बहुत बड़ी सीख बना देती है। अशब्द अधरों का सुना भास, मैं कवि हूँ जीवन में पाया है प्रकाश। पुत्री मर जाती है, पिता तड़पता रहता है, लेकिन दिल में दर्द है, जीवन में पीड़ा है, यातना है, क्योंकि जीवन तो दुख ही की कथा है। फिर भी वह जीवन लोकमंगल से नहीं हटता, साहित्य साधना से नहीं हटता। बेशक निराला व्यक्तिगत समर को भी हारते हैं, जीवन समर को भी हारते हैं और कहीं ना कहीं साहित्य समर में भी हर रोज न जाने कितनी बार पछाही खाकर गिरते हैं।
लेकिन निराला अपने उस पुनीत कार्य से नहीं हटते। इसीलिए अशब्द अधरों का सुनाभास, मैं कवि हूँ, जीवन में पाया है प्रकाश। पुत्री की कई स्मृतियां उन्हें याद आती हैं इस शोक गीत में कि किस प्रकार नानी यानी निराला की सास ने, मामा मामी ने बड़े प्यार से पाला सरोज को, और फिर जब वह बड़ी हुई तो सास यह कहती हैं कि अब इसके लिए जो योग्य वर हो उसे ढूंढ करके आप विवाह करें, मैं भी उसमें सहायक बनूंगी। निराला लेकर के पुत्री को चल पड़ते हैं अपने घर। लिखते हैं, लेकर तुझे साथ चला कनक, जैसे भिक्षुक स्वर्ण झनक। क्योंकि एकमात्र पुत्री ही तो है जीवन की थाती, जीवन की एकमात्र संपत्ति, या यूं कहें कि जीवन में एकमात्र धरोहर वही पुत्री है। इसलिए जैसे किसी भिक्षुक को सोने की खनक मिल जाए, सोने की तिजोरी मिल जाए, उसी प्रकार सोने की तिजोरी सरोज रही है पिता निराला के जीवन में। खोजते हैं इधर उधर वर, लेकिन कोई कुशल वर नहीं मिलता। शोक गीत के तत्वों में देखा जाए तो न केवल प्रिय की स्मृतियां हैं, आह्लादित करने वाले क्षण, बल्कि कहीं न कहीं परंपरा व्यवस्था के प्रति आक्रोश भी है। निराला कान्यकुब्ज ब्राह्मण थे। कान्यकुब्जों की शाखा जितनी फैली समृद्ध थी, उतनी ही कुरीतियां भी उसमें व्याप्त थीं। दहेज जैसी कुप्रथा मुंह बाए खड़ी थी। इसलिए निराला लिखते हैं, ये कान्यकुब्ज कुल कुलांगार, खाकर करें पत्तल में छेद, इनके कर कन्या अर्थ खेद। वे जो जमुना के से कछार, पद फटे बेवाए के, ऐसे शिव से गिरजा ब्याह करने की नहीं मुझ में चाह। अरे जिनके पैरों की एड़ियों में यमुना के कछारी मिट्टी की तरह दरार पड़ी हो, किंतु मुंह खुला हो दरार की तरह ही दहेज के लिए। जो जाति अपनी ही जाति के लिए कलंक हो, खाकर पत्तल करे छेद, ये कान्यकुब्ज कुल कुलांगार, खाकर करे पत्तल में छेद, इनके कर कन्या अर्थ खेद। भला ऐसे लोगों के हाथ में बेटी देकर मैं बेटी का अहित नहीं कर सकता जो दहेज के लोभी हूँ। इसलिए अपनी ही तरह एक निर्धन किंतु सुशील वर ढूंढते हैं, जो अपने आप में एक साहित्यकार है, नवयुवक है, सत साहित्यिक है।
और निराला तैयार हो जाते हैं, कहते हैं तोड़ता मैं विवाह के निवन नियम, लगन के मंत्र स्वयं पढ़ूंगा, स्वयं पढ़ूंगा लगन के मंत्र। पुरानी परंपराओं पर कहीं ना कहीं मन में आक्रोश है, लेकिन पुरानी परंपराओं को छोड़ भी नहीं सकते, इसीलिए पुत्री के लिए गोत्र और जाति का ध्यान रख कर के कुशल वर चुनते हैं। जाहिर सी बात है कि पुरोहित को दक्षिणा देने के लिए भी इनके पास पैसा नहीं है। वर को तो कहते हैं कि मेरा जो कुछ है वह आप अपना समझिए और यह पुत्री ही मेरी एकमात्र निधि है, किंतु पुरोहित के लिए दक्षिणा कहाँ से लाएं, इसीलिए लगन के स्वयं मंत्र पढ़ने को भी तत्पर हो जाती हैं। बंधु बांधवों को, कुटुंबियों को बुलाकर उन्हें जिमाने, उन्हें भोज कराने की भी क्षमता नहीं है। इसलिए पुराने नियमों को तोड़ते भी हैं और परंपराओं का निर्वाह भी करते हैं। निराला की कविताओं की खासियत है कि उनकी कविताओं में परंपराएं भी हैं, नवीनता भी है। इसलिए आप देखेंगे कि राम की शक्ति पूजा में जो राम है, कहीं ना कहीं परंपरा और नवीनता दोनों के समावेश से बने हैं। ये जो राम हैं, जितने भावुक हैं उतने ही बौद्धिक भी हैं। वह एक और मन रहा राम का, या स्थिर राघवेंद्र को रह रह हिला रहा फिर फिर संशय, या माता कहा करती थी सदा राजीव नयन। जिस प्रकार राम की शक्ति पूजा के राम परंपरा और नवीनता के समावेश से बने, उसी प्रकार सरोज स्मृति के निराला भी परंपराओं में विश्वास करते हैं और कहीं ना कहीं परंपराओं से आगे जाकर नवीनता को भी अपनाते हैं। इसलिए इस रचना में दहेज जैसी कुप्रथा पर सबसे अधिक प्रहार करते हैं। बेशक निरर्थक जीवन को जी रहे हैं, लेकिन जीवन में एक प्रकाश पाते हैं। मैं कवि हूं, पाया है प्रकाश, और उस भाव को नहीं छोड़ते। इसलिए जब इस रचना को आप लिखने की कोशिश करें तो तीन स्तरों पे लिखें। एक, छायावादी विशेषताओं के आधार पर सरोज स्मृति कि किस प्रकार छायावाद का जो व्यक्तिवाद या मय शैली है वो भी इस रचना में है। छायावाद में जो नारी मुक्ति का भाव है वो भी इस रचना में है। राम की शक्ति पूजा में देखें तो राम का जो पूरा प्रयास है वो सीता मुक्ति के लिए लिख भी पड़ते हैं कि हाय प्रिया जानकी का उद्धार हो न सका, और SAROJ SMRITI में भी पिता कहीं ना कहीं पुत्री की आत्मा को महालोक वर्ण से जोड़ देते हैं। मरी हुई पुत्री पर कविता लिखना और स्वयं के जीवन में एक प्रकाश का पाना, आप समझ सकते हैं कि नारी चेतना किस प्रकार की प्रखर रही है NIRALA की। प्रकृति के रूप रंगों के द्वारा पुत्री का सौंदर्य चित्रण करना। लिखते हैं NIRALA कि जो मालकोश राग नौवीणा पर पुत्री सरोज का जो सौंदर्य है, जो उसकी तरुणावस्था है, जो यौवनागम है, उस समय जो सौंदर्य और सुघड़ता उसका जो बोझ है, वह कहते हैं कि मानो कांपा दिक कांपा बन प्रसार, जैसे यह सौंदर्य दिग दिगंत व्यापी हो जाता है, जैसे भोगावती उठी हो अपार, किंतु देह की परिधि से यह सौंदर्य परे नहीं है। यह कोई ऐसी वायवीय यौवनावस्था नहीं है जिसमें स्वच्छंदता नहीं है, इसमें कहीं भी बेहयाई नहीं है, बल्कि इसमें लज्जा है, इसमें नैतिकता है। इसीलिए सौंदर्य का बोझ महसूस तो करती है पुत्री। आसपास के लोगों को पहले खबर हो जाती है। NIRALA यही दर्शाना चाह रहे थे, जैसे मालकौश राग नौवीणा पर बजे, रात्रि मध्य में या मध्य रात्रि में मालकौश राग बजाते हैं। जब घुप अंधकार हो और चारों ओर सन्नाटा हो तो नई वीणा पर ये मालकौश राग ध्वनि इस प्रकार गुंजित होती है कि आसपास के परिवेश को झंकृत कर दे। ठीक मालकौश राग की तरह ही सरोज का सौंदर्य दिग दिगंत व्यापी है, परिवेश में व्याप्त है, किंतु पुत्री में पिता की कूल लज्जा भाव है, वह परिवार की मर्यादा जानती है। इसीलिए नत नयनों से उतर आलोक उतर, कांपा अधरों पर थर थर थर। ये सौंदर्य लज्जा का रूप ले लेता है। तुलसी के राम शक्ति, शील और सौंदर्य की प्रतिमूर्ति हैं, तो NIRALA के राम भी शक्ति, शील और सौंदर्य से अभिभूत हैं। NIRALA अपनी रचनाओं में कहीं भी शक्ति और शील को नहीं छोड़ते। जैसे तुलसी यह मानते थे कि मर्यादा के कारण ही लोक मंगल है, व्यक्ति यदि मर्यादित हो तो समाज स्वयं मर्यादित होगा, समाज स्वयं अनुशासित होगा।
निराला भी अपनी रचनाओं में इसी लोक मंगल के भाव को पकड़ते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि राम की शक्ति पूजा में घोर हताशा और घोर निराशा की दशा में भी कहीं भी राम अमर्यादित नहीं होते, उनकी भाषा कहीं भी फूहड़ नहीं होती। घोर पीड़ा में भी भाषा देखिए, मित्रवर विजय होगी ना समर, रो पड़ते हैं राम। लिख कहते हैं राम, देखो बंधुवर सामने स्थित यह जो भूधर। मानो मुंह से जो शब्द निकलते हैं उसमें भी समाज के मंगल का भाव है। इसलिए निराला व्यंग भी करते हैं कुकुरमुत्ता में कि समाज में किसी ऐसे दर्शन या किसी ऐसी विचारधारा की आवश्यकता नहीं जो समाज को स्वच्छंद कर दे, समाज को तोड़ मरोड़ दे, उसकी मर्यादा को भंग कर दे, उस समाज को अराजक बना दे। और शायद यही साहस है निराला में कि पुत्री का सौंदर्य वर्णन तो करते हैं, लेकिन उस सौंदर्य में लज्जा का भाव है, नैतिकता का भाव है। बेशक निराला व्यक्तिवादी थे, उन्होंने परंपराओं का कई स्तरों पर विरोध किया, छंदबद्धीय कविता की जगह मुक्त छंद शैली का प्रयोग किया, लिखा भी, व्यर्थ भी कवि जीवन में व्यस्त लिखता रहा मैं मुक्त गति अबाध, मैं लिखता रहा अबाध गति मुक्त छंद। यानी निराला परंपराओं के विरोधी रहे हैं, लेकिन उन परंपराओं के विरोधी नहीं रहे हैं जिससे राष्ट्र और समाज का निर्माण होता है। इसलिए इस शोक गीत में निराला बिफर पड़ते हैं, अपनी अभाव दशा या अपने जीवन की जो पीड़ा है उसे उद्घाटित करते हैं। धन्य पिता मैं निरर्थक था, दुखी जीवन की कथा रही, किंतु यह भी कह, कह पड़ते हैं, अशब्द अधरों का सुना भास, मैं कवि हूँ पाया है जीवन में प्रकाश। पुत्री की मौत इसीलिए महालोक वर्ण की तरह उन्हें प्रतीत होती है और उसका जीवन गीता की तरह। और गीता तो अपने आप में एक सूचिकर ग्रंथ है, एक पुस्तक है जो जीवन को प्रकाश से भरने वाली रचना है। तो पुत्री का जीवन भी गीता की तरह अष्टादशाध्याय को पार करके महाआलोक वर्ण को प्राप्त होता है पुत्री का जीवन। और स्वयं निराला के जीवन में भी एक आलोक उतरता है, एक प्रकाश से भर जाता है इनका जीवन कि घोर पीड़ा घोर यातना में भी व्यक्ति अमर्यादित न हो, उच्छृंखल न हो, साहित्यकार का जो कर्म है उससे नहीं भटके।
इसीलिए लिखते हैं, गत कर्मों का अर्पण करता हूं तुझे तर्पण। पुत्री के लिए अपने साहित्यिक कर्मों को ही तर्पण के रूप में प्रस्तुत करते हैं निराला। तो तीन बातों पर इस रचना को आप लिख सकते हैं। कैसे कैसे लिखेंगे? भाग एक में लिखेंगे कि शोक गीत क्या है, इसकी प्रक्रिया, इसकी परंपरा पश्चिमी साहित्य से जुड़ी हुई है, कहीं ना कहीं अरबी साहित्य से जुड़ी हुई, जहाँ एलिगी, शोक गीत या मरसिया स्यापा जैसे तत्व लिखे जाते थे। हिंदी साहित्य में आंशिक रूप में कहीं कहीं एकाध पंक्तियों के रूप में अमीर खुसरो इसका प्रयोग करते थे, कहीं देखा जाए तो भारतेंदु की पंक्तियों में भी है। लेकिन एक स्वतंत्र रचना के रूप में शोक गीत को पहली बार महाप्राण निराला ने लिखा और शोक गीत के लगभग इन सभी तत्वों का निर्वाह किया। पुत्री की पुरानी स्मृतियाँ याद आती हैं, वो आह्लादित करने वाले क्षण उन्हें याद आते हैं, आत्म अभाव और अपनी पीड़ा को, अपनी असमर्थता को भी निराला कहीं ना कहीं धिक्कार उठते हैं। साथ ही परंपरा, व्यवस्था, दहेज जैसी कुप्रथा, कान्यकुब्जों पर प्रहार करने की भी कोशिश करते हैं और कहीं ना कहीं एक प्रेरणा भी लेते हैं कि साहित्यिक जीवन में कवि कर्म पथ से नहीं हटूंगा। इसीलिए पुत्री की जो मृत्यु है एक महाआलोक वर्ण की तरह है और स्वयं निराला अपने जीवन में एक प्रकाश का भी अनुभव करते हैं। इसलिए घोर यातना, घोर पीड़ा में भी निराला महाप्राण है। कितनी बात समझ में आई? तो बीपीएससी देने वाले दोस्तों से एक मेरी विनती है कि याद रखिए, जब आप कहते हैं कि भाई सिर्फ बीपीएससी के टॉपिक को ही पढ़ लेना है, आप कितना इसको पढ़ेंगे? जब तक आप राम की शक्ति पूजा को नहीं समझेंगे, निराला की रचना, तब तक सरोज स्मृति को बहुत अच्छी तरह नहीं लिख पाएंगे। जब तक आप छायावादी विशेषताओं को नहीं समझेंगे तब तक इस रचना को नहीं लिख पाएंगे। याद रखिए, कुकुरमुत्ता की भी आपको समझ जरूरी है, तो ही इस रचना को लिख पाएंगे। यानी एक रचनाकार की समग्र जीवन दृष्टि को देख करके ही आप किसी प्रश्न का उत्तर कर सकते हैं और वही बेहतर एक संतुलित उत्तर होगा। और फिर देखिए नंबर कैसे मिलते हैं, है या ना? तो जिस तरीके से मौसम करवट ले रहा है, देखिए थोड़ी गर्मी भी लग रही है, सर्दी भी है, कभी रुक रुक के बारिश हो रही है, उसी प्रकार अपने विचारों को भी करवट देते रहें। किसी की रटी रटाई लीक पर मत चलें, थोड़ा हटके भी सोचें कि भाई क्या करने से बहुत अच्छा होगा। तो ढेर सारी शुभकामनाएं, ऐसे ही आप लोग मेहनत करते रहिए और मैं तो प्रस्तुत हूँ ही आपके लिए। मैं भी कवि हूँ, पाया है प्रकाश। नमस्ते दोस्तों।